हेलो एवरीवन वेलकुम बैक टो दचैनल टॉपण निंजा एग्रीकल्चर मैं रिच्छर तिवारी फिर से लेकर आई हूँ करेंट अफेर्स रिलेटेट टू एग्री कल्चर तो चलिए नारियल पोर के शुरुवात करते हैं आज के करेंट अफेर्स की आज के करेंट अफे Export Development Authority के बारे में, जिसे हम short में बोलते हैं Mepeda जो आपका established हुआ था in the year 1972 और ये Mepeda जो है वो Ministry of Commerce and Industry के अंदर में आता है इसका जो major काम है वो है कि ये promote कर सके export of marine products इंडिया से बाहर और 1972 से पहले ये marine products export promotion council जो था वो establish हुआ था government of India और ये उसे इस्टार्ट किया था September 1961 और जो की ही आपका promotion of export of marine products handle करते थे लेकिन उसके बाद 24th August 1972 में ये इसको वो marine products export development authority के नाम से हम जानते हैं last financial year में 19 into 20 year में आपका जो इंडिया export है only the seafood उसे ये बोला जा रहा है कि 12,89,651 million tons seafood जो है जिसका cost है US dollar 6.68 और equivalent है वो आपके 46,663 करोर का मतलब इतने COVID-19 pandemic outbreak के बाद भी जो है marine export जो है वो आपका बहुत ही अच्छा रहा है और ऐसा बोला जा रहा है कि 2025 तक हमारा target है कि marine export जो है वो रुपीज वन लाक करोर तक पहुँच जाए तो चलिए मेपड़ा के बारे में और जानते हैं कि मेपड़ा का जो main काम है कि वो marine products को कैसे promote कर सके इंडिया से बाहर जिससे हमें जादा सा जादा profit हो और यह सारे major steps जो है या actions जो आप बोलेंगे वो ले सकता है उसको permission है है कि किस तरीके से different resources को use करते हुए यह all varieties of fishery products जिसमें हमारा shrimp आता है prawns, lobster, crab, fish, shellfish और जितने भी हमारे aquatic animals और plants हैं उनके export को बढ़ावा देना साथ ही साथ इसके अलावा और भी कौन से export products हो सकते हैं, marine export products हो सकते हैं जिसे हम include कर सकें वो भी मेपडा जो है वो rule out करता है मेपडा जो है हमारा यह भी regulate करता है कि quantity ही नहीं बलकि quality of seafood exports जो है वो आपका improve हो इसके लिए यह वो inspections भी कर सकता है, raw materials का जो एक fixed standard है उसको वो fix करता है जिते भी specifications हैं वो भी carry out करता है और साथ ही साथ वो बहुत सारे training in different fishermen's जो है या फिर जो भी seafood marketing में involved है उनको वो training भी provide करता है time to time मेपडा जो है अभी इसके बारे में हम क्यों इतना focus कर रहे हैं क्योंकि last year 2020 December मेपडा ने इंडिया का पहला aqua farmers call center जो है वो start किया है एक कहां पे विजयवाड़ा इन आंधर प्रदेश जो कि आपके multilingual languages में जो है वो मौझूद है और उससे बोला जा रहा है कि वो English और Hindi तोनों ही इक वाल्स को जो है है उसमें आप easily ही आप उससे बात कर सकते हैं जो कि आपके efficient farming methods को वो एक बहुत ही important and more पे लेके आया है आंधर प्रदेश जो है ऐसा बोला जाता है कि जितने भी 60% of country का जो marine product होता है वो आपका आंधर प्रदेश जो है वो contribute करता है एक्वा farmers call center का जो toll free number है वो है आपका 818004254648 इन प्रजेंट टाइम के मेपड़ा की जो chairman है वो है आपके श्री के एस श्रीनिवासन जो मेपड़ा का headquarter है वो है आपका कोची में और मेपड़ा जो है अगर आप मोटा मोटा जाने यह तो वो किस चीज़ पर मीलनी फोकस करता है वो फोकस करता है मार्केट के production पे ज्यादा से ज्यादा fisheries के capture करने में उनका culture करने में और जितने भी processing infrastructure है या फिर value addition product जो है उनको बनाने में quality को control करने में और different research and development करने में जो है मेपड़ा हमारी बहुत ज्यादा और help करता है तो फिर जुड़े रहिए और जानते रहिए यह agriculture से related current affairs मैं रिच्छतिवारी आप तक पहुंचाती रहूंगी Thank you and have a nice day और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please do subscribe it, like our channel and share it to the maximum people so that they can also be benefited by this